हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को हैरानगी होगी कि आज Anjum Sir की क्लास से पहले मैं क्यों आया हूं। तो आप लोगों को बता दूं, लेक्चर नंबर वन जब आप लोगों के सामने आया था तब भी मैंने आपके सामने Anjum Sir को इंट्रोड्यूस किया था। आज लेक्चर नंबर फोर्टी है आप लोगों के सामने और आज भी मैं लेक्चर से पहले आया हूं क्योंकि ये लास्ट लेक्चर होगा आपके Statistics का और हमारा जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो गया है। एक नज़र हम सिलेबस पे डालेंगे अभी क्या-क्या चीज़ें थी। तो ये आपके सामने सिलेबस है। आप लोगों ने पंचायत ACCOUNTS ASSISTANT का एग्ज़ाम दिया था, उसके बाद से Statistics का एक डर सा बन गया था बच्चों के आ, अंदर, क्योंकि बहुत मुश्किल था वो जो आपके सामने दस मार्क्स की सेक्शन थी, बच्चों के हार्डली एक से दो मार्क्स आए थे। लेकिन Anjum Sir ने स्टार्ट करने से पहले ये कहा था कि वो आपको करवा देंगे और आज बच्चों को काफ़ी आसानी से सारी चीज़ें समझ आई हैं। ये दस कंपोनेंट थे। यहाँ पे जो ये आप टॉपिक दे रहे हैं थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी, ये आपका मैथमेटिक्स में है, तो वो मैथमेटिक्स में आपका शुभम सर कवर करवाएंगे। उसके अलावा जो ये आपके कंपोनेंट्स थे, ये बहुत ही देखने में आपको इजी लग रहे हैं दस कंपोनेंट्स के नाम, लेकिन काफ़ी अच्छे तरीके से Anjum Sir ने, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये करवाए होंगे। आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों के जो मैसेजेस आते हैं वो बहुत ही अच्छे थे और हम ये मान के चलते हैं कि आप लोगों को चीज़ें समझ आ रही हैं। हमने स्टार्ट इसी तरीके से किया था कि जितने भी आपके पेड बैचेस चल रहे हैं उन सबसे बेटर या बेस्ट कंटेंट हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हर एक बच्चे को दें जो लोग कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। Anjum Sir ने हमारी इस पर बहुत ज़्यादा हेल्प करी है। ऐसा नहीं है कि आपके Anjum Sir अब Statistics के बाद आपको दिखेंगे नहीं, बीच में एमसीक्यू सेशंस आप लोगों के लिए आएंगे और Anjum Sir अब मेरी हेल्प करेंगे थोड़ी सी कि हम लोग आपका कंप्यूटर का सिलेबस भी जल्द से जल्द कवर करवा दें। तो ये एज ए टीम हम लोगों ने काम किया है और पहला आपके लिए भी थोड़ा सा अब होगा कि हाँ हमारा सिलेबस कवर होगा, टाइम पे होगा, इसीलिए Statistics आप लोगों का अब आप लोग ख़त्म मान सकते हैं। अब किस तरीके से आपको इसको इम्प्रूव करना है, आप लोगों को Anjum Sir ने जो टॉपिक्स पढ़ाए हैं उनके पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में पड़े हैं, आपको वो पढ़ने हैं। इसके अलावा आपको अगर एक एडवांटेज चाहिए तो आपको या लीड लेनी है, आप लोगों को हमने कहा है कि आप ऑलिवबोर्ड के जो नोट्स हैं वहाँ से रीड करने अब चीज़ों को, जो अगर आपको कोई एक्स्ट्रा पॉइंट दिखता है आप अपने नोट्स में ऐड करें, टॉपिक का नाम उठाएं, या तो सेक्शनल टेस्ट अब आप लोग चाहें तो इसके दे सकते हैं, या फिर आप लोग गूगल करें टॉपिक को, उसको सॉल्व करें, देखें आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। जो चीज़ नहीं समझ आती या जिसमें अभी भी आप लोगों को प्रॉब्लम आती है, आप बेझिझक हमारे फेसबुक ग्रुप पे कर दे, वहाँ पे Anjum Sir भी है, मैं भी हूँ, वाही सर भी है, सब हैं, हम लोग देखेंगे, आप लोगों की हेल्प करेंगे। और Anjum Sir का हम जितना शुक्रिया करें उतना कम होगा, क्योंकि अब काफ़ी चीज़ें मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा लोगों ने Anjum Sir को भी अप्रोच किया कि आप आके उनके पेड बैचेस में पढ़ाएं, काफ़ी अच्छे खासे पैसे भी ऑफर करें, लेकिन Anjum Sir आप लोगों के लिए यहीं पे रुके रहे। ये अपने आप में ही बहुत बड़ी चीज़ है जो आप लोगों को नहीं मैं बता पाऊंगा डिटेल में, लेकिन अब हमारे एंड से या Anjum Sir के एंड से अब हमने अपना बेस्ट दिया है, अब आप लोगों को अपना बेस्ट देना है एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करवा के। और इस 10 मार्क्स की सेक्शन में कोशिश करनी है कि आप लोग 10 में से 10 लेके आए और अब पढ़ाई को अपनी थोड़ा सा और सीरियस कर दे। 20 अप्रैल को दूसरा मॉक टेस्ट होगा। इस सेक्शन में मैं उम्मीद करता हूं कि सब बच्चे 5 प्लस मार्क्स लेके ज़रूर आएंगे सेकंड मॉक टेस्ट में ही। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब आप जो आवाज़ सुनेंगे वो होगी आपके Anjum Sir की। तो चलिए मैं अब यहाँ से विदा लेता हूँ। Over to Anjum Sir.
Hello and welcome to TRIPLE S classes. Hope you are doing great. आज हम आपका Statistics का आखिरी लेक्चर लेंगे जिसमें हम कंप्लीट करेंगे आपका सिलेबस ऑफिशियली। इसके बाद आपका जो थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी का जो टॉपिक रहता है वो आपका मैथमेटिक्स पोर्शन में भी है, इसलिए वो आपको मैथमेटिक्स सर कराएंगे, चाहे वो शुभम सर हो या आमिर सर हो, दोनों हमारे बहुत ही काबिल तरीन टीचर्स है। आप देख लीजिएगा, आपके हर एक डाउट जो है थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी में वो क्लियर करा देंगे वो। और उसके बाद भी अगर कोई भी कन्फ्यूजन आपका कहीं भी रहता है तो हम आपके साथ हैं। एग्ज़ाम से पहले आपका कोई भी कन्फ्यूजन हो, will definitely deal with all those confusions और आपको ऐसे नहीं जाने देंगे। और हाँ, अगर कोई हमारा अपडेटेड लेक्चर आता है, क्योंकि हो सकता है हमारे अपडेटेड लेक्चर्स आ जाएं इस पर, जहाँ जहाँ हमें लगे कि हमें और कंटेंट को ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो प्लीज़ आप हमारे साथ बने रहिएगा जब तक आपका एग्ज़ाम ना होता है, हमारे साथ बने रहिएगा। जब तक जब जब हम अपडेटेड लेक्चर्स लेके आ जाएंगे आपके लिए, तो you should be able to watch all those lectures. ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि डेथ रेट क्या होता है और उसमें हमने ये भी देखा था कि क्रूड डेथ रेट कैसे कैलकुलेट किया जाता है, स्पेसिफिक डेथ रेट का कैलकुलेट करने का क्या तरीका है। आज हम पढ़ेंगे standardised death rate. Standardised death rate जो है, कुछ कंट्रीज़ में स्टैंडर्ड पॉपुलेशन, जो नॉर्मल पॉपुलेशन काउंट है उसके बावजूद कुछ एक पॉपुलेशन काउंट किया जाता है जिसे हम कहते हैं स्टैंडर्ड पॉपुलेशन। ये स्टैंडर्ड पॉपुलेशन क्या होता है, इसमें बहुत सारे फैक्टर्स को कंसिडरेशन में लिया जाता है, जैसे एज फैक्टर हो या फिर जियोग्राफिकल एरिया हो या फिर मोर्टेलिटी रेट हो, बहुत सारी चीज़ों को कंसिडरेशन में लेके एक पॉपुलेशन काउंट किया जाता है जिसे कहते हैं स्टैंडर्ड पॉपुलेशन। क्लियर, ताकि वो इंटरनेशनली कंपेरेबल हो। और उसमें अगर उस पॉपुलेशन को लेके अगर हमने कैलकुलेट करना होगा डेथ रेट, उससे हम कहते हैं स्टैंडर्डाइज्ड डेथ रेट। क्लियर। चलिए, ये जो हमारे पास स्टैंडर्डाइज्ड डेथ रेट होता है, ये होता है हमारे पास जो हम जो हमने कल स्पेसिफिक डेथ रेट कैलकुलेट किया था, उसको हम मल्टीपल करते हैं स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के साथ। ठीक है, जो आपके पास स्टैंडर्ड पॉपुलेशन गिवन होगी, और डिवाइड करते हैं हम इसी स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के समेशन के साथ, आपको मिलता है standardised death death rate. Clear guys? ठीक है, चलिए यहाँ पे जो हमारा एम आई है, एम आई क्या रिप्रेजेंट करता है, स्पेसिफिक डेथ रेट जो हमने पिछले लेक्चर में कैलकुलेट किया था। उसके बाद एस पॉपुलेशन यानी कि हर एक एज ग्रुप का जो है उसका स्टैंडर्ड पॉपुलेशन यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। क्लियर। एक एग्जाम्पल लेंगे, इस एग्जाम्पल से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए, देख लीजिए, find the standardised death rate for the given data. आपके पास कुछ डेटा दिया गया है और आपने इसमें स्टैंडर्डाइज्ड डेथ रेट निकालना है।
ये आपके पास एज ग्रुप्स दिए गए हैं, ठीक है, और ये आपके पास नॉर्मल पॉपुलेशन दी गई है, पॉपुलेशन का क्या काउंट है। इसके बाद डेथ्स भी दिए गए हैं हर एक एज ग्रुप में, और यहाँ पे आप देख लीजिए आपके पास स्टैंडर्डाइज्ड स्टैंडर्डाइज्ड पॉपुलेशन दिया गया है। क्लियर? तो आपने क्या कैलकुलेट करना है, यहाँ आप पहले फॉर्मूला देखेंगे, आपके पास फॉर्मूला है, आपने पहले स्पेसिफिक डेथ रेट कैलकुलेट करना होगा। एक्सक्यूज मी, स्टैंडर्ड सॉरी, जब आपने स्पेसिफिक डेथ रेट कैलकुलेट किया उसके बाद उसको स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के साथ मल्टीप्लाई करना है उसी एज ग्रुप के, और फिर हमने समेशन निकालना है स्टैंडर्डाइज्ड पॉपुलेशन का, ठीक है। चलिए ये देख लीजिए हमारे पास ये है, हमारे पास डेटा दिया गया है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले स्पेसिफिक डेथ रेट निकालेंगे। स्पेसिफिक डेथ रेट आपको पता है हर एक एज ग्रुप के डेथ्स को डिवाइड करेंगे हम उस, उस एज ग्रुप के पॉपुलेशन के साथ और मल्टीप्लाई करेंगे थाउजेंड्स के साथ। ये देख लीजिए यहाँ पे हमारे पास 180 डिवाइडेड बाय 40,000 मल्टीप्लाइड बाय 1000, ये तीन ज़ीरो ये तीन ज़ीरो गए, ये आपके पास ये ज़ीरो ये ज़ीरो गया, four one four four sixteen, ठीक है, फोर फाइव ट्वेंटी। क्लियर? तो ये आपके पास आ जाता है 4.5। इसी तरह यहाँ पे आप करेंगे 200 डिवाइड बाय 30,000 मल्टीप्लाइड बाय 1000, ये आपके पास आ जाएगा 6.67। यहाँ पे आप करेंगे 220 डिवाइड बाय 20,000 मल्टीप्लाइड बाय 1000, ये आपके पास आ जाएगा 11। इसी तरह three thousand three hundred divided by ten thousand multiplied by thousand, ये आपके पास आ जाएगा 30। क्लियर? इस तरह से ये आपने स्पेसिफिक पॉपुलेशन जो हमने ऑलरेडी पहले लेक्चर में भी स्पेसिफिक डेथ रेट कैलकुलेट किया था, यहाँ पे आपने वही स्पेसिफिक डेथ रेट कैलकुलेट किया। क्लियर? जब आपके पास ये स्पेसिफिक डेथ रेट के वैल्यूज आ गई, इसके बाद आपने नेक्स्ट क्या करना है <clears throat> वो ये है कि आपने इन्हीं स्पेसिफिक डेथ रेट्स को मल्टीप्लाई करना है इस स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के साथ। देख लीजिए ये हमारे पास पहले एज ग्रुप का जो स्पेसिफिक डेथ रेट आया वो है 4.5, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इसी एज ग्रुप के स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के साथ। 4.5 पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी थाउजेंड ये आपके पास आता है 90,000। इसी तरह 6.67 को मल्टीप्लाई करेंगे 10,000 के साथ, ये आपके पास आ जाएगा six six seven double zero, ठीक है, 66,700। इसी तरह आप इसको 11 को मल्टीप्लाई करेंगे 5000 के साथ, ये आपके पास आ जाएगा 55,000। 30 को मल्टीप्लाई करेंगे 2000 के साथ, ये आपके पास आ जाएगा 60,000। क्लियर? यानी कि सिंपली जो हमने स्पेसिफिक डेथ रेट पहले निकाली थी पहले वाले क्वेश्चन में भी, इसी तरह यहाँ पे भी हमने स्पेसिफिक डेथ रेट निकालना है। स्पेसिफिक डेथ रेट होता है हमारे पास deaths, number of deaths in that particular age group multiplied by the population of that age group into thousand. इससे आपके पास स्पेसिफिक डेथ रेट्स आते हैं। इन्हीं डेथ रेट्स को, स्पेसिफिक डेथ रेट्स को मल्टीप्लाई करते हैं हम स्टैंडर्ड पॉपुलेशन के साथ, ये आपके पास बन जाता है M I into standard population, ठीक है, हर एक एज ग्रुप का। जब आपके पास ये कैलकुलेट करना है फॉर्मूला के हिसाब से, अब हमने इसका समेशन निकालना है। इनका, इन सभी का आपने सम किया तो ये आपके पास आता है Two lakh seventy one thousand seven hundred. Clear. अब आपने दूसरी चीज़ क्या निकालनी है, वो है समेशन ऑफ स्टैंडर्ड पॉपुलेशन। ये आपके पास जो स्टैंडर्ड पॉपुलेशन दी गई है, आपने इसका भी समेशन निकालना है, वो देख लीजिए twenty thirty thousand, thirty thousand and thirty seven thousand, ठीक है, ये आपके पास थर्टी सेवन थाउजेंड आ गया। आप ये है, ये जो आपके पास summation of M I into S population, ठीक है, standard population divided by summation of standard population, इसको इससे डिवाइड करेंगे, आप देख लीजिएगा ये आपके पास ये तीन दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो गए, अब आपके पास बचता है two seven one seven divide by three seven zero. Clear. जब आप इसको डिवाइड करेंगे ये आपके पास आ जाएगा सेवन पॉइंट थ्री फोर। क्लियर। जो मैंने परसों आपको ट्रिक दिखाई थी उससे भी आप कर सकते हैं, या अगर आपको सिंपली आता है इसको डिवाइड करना, आप सिंपली भी कर सकते हैं अपने तरीके से। ये था हमारे पास स्टैंडर्डाइज्ड डेथ रेट, ठीक है। हमने डेथ रेट में तीन चीज़ें पढ़ी, एक हमने पढ़ा सबसे पहले क्रूड डेथ रेट, उसके बाद स्पेसिफिक डेथ रेट, और तीसरा हमने ये पढ़ा स्टैंडर्डाइज्ड डेथ रेट। क्लियर। तो ये दोनों चीज़ें क्लियर हो गई आपका मोर्टेलिटी जो आपके सिलेबस में है या डेथ रेट उसको कह सकते हैं। इसी तरह बर्थ रेट, बर्थ रेट में भी हमने तीनों चीज़ें, चारों चीज़ें पढ़ी, उसमें हमने स्पेसिफिक बर्थ रेट पढ़ा, ठीक है, या स्पेसिफिक फर्टिलिटी रेट पढ़ा, उसमें हमने क्रूड बर्थ रेट पढ़ा, और उसके साथ साथ हमने उसमें एज स्पेसिफिक बर्थ रेट भी पढ़ा, और फाइनल में हमने टोटल फर्टिलिटी रेट या टोटल बर्थ रेट भी पढ़ा। वो चारों चीज़ें भी हमने क्लियर की। ये इसमें भी हमने तीन चीज़ें जो आपके सिलेबस में मेंशन की गई है ये भी क्लियर होगी। नेक्स्ट है हमारे पास gross reproductive rate. Gross reproductive rate क्या होता है कि अभी तक हम जो फर्टिलिटी रेट कैलकुलेट करते थे, चाहे वो स्पेसिफिक हो या एज स्पेसिफिक हो या टोटल फर्टिलिटी रेट हो, हर एक चीज़ में हम total number of live births को कंसिडरेशन में लेते थे। लेकिन अगर हम ये जो न्यू बॉर्न बेबीज़ है, अगर हम इनका जेंडर कंसिडरेशन में ले लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको कहते हैं gross reproductive rate. Gross reproductive rate में हम gender of the new born babies को कंसिडरेशन में लेते हैं, क्योंकि अगर आपको जेंडर पता चलेगा, फॉर एग्जांपल हंड्रेड बेबीज़ की जो बर्थ होती है उसमें अगर सेवेंटी फीमेल चिल्ड्रन हो और थर्टी जो है वो मेल चिल्ड्रन हो, ये आपके पास सेवेंटी फीमेल चिल्ड्रन जो है यही आपके पास फ्यूचर पोटेंशियल मदर्स है, ठीक है, तो इन्हीं की वजह से पॉपुलेशन बढ़ जाती है। इसलिए जब हम फीमेल चाइल्ड्स यानी कि gender of the new born baby को कंसिडरेशन में लेते हैं, उस रिप्रोडक्शन रेट को हम कहते हैं ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट। क्लियर। तो इससे हमें एग्जैक्ट व्यू मिलता है पॉपुलेशन रेट बढ़ने का या उसका कम होने का। क्लियर। चलिए देखते हैं, देख लीजिए, female children are the potential future mothers. जो हमारे पास फीमेल चिल्ड्रंस होते हैं वो हमारे पास होती हैं पोटेंशियल फ्यूचर मदर्स, ठीक है, and result in population increase, उन्हीं की वजह से जो है पॉपुलेशन बढ़ जाती है। तो इसलिए हम इसको कंसिडरेशन में ले, ले लेते हैं ताकि हमें पॉपुलेशन रेट का थोड़ा सा एग्जैक्ट व्यू मिल जाए।
चलिए अब हमारे पास ये जो Gross Reproduction Rate है ये कैलकुलेट करने के हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे मेथड्स हैं, लेकिन हमें किस तरह से पता चलेगा कि कौन सा मेथड हमें अप्लाई करना है वो आपने देखना होगा कि आपके पास डेटा जो गिवन है उसमें से आप कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है। आपको देख के ही पता चलेगा मेरे पास ये डेटा है और मुझे कौन सी फॉर्मूला अप्लाई करनी होगी। चलिए पहला मेथड है, अगर आपके पास बताया गया है कि आपके पास फीमेल बर्थ्स दिए गए हैं पर थाउजेंड के हिसाब से, यानी कि पर थाउजेंड फीमेल्स जो रिप्रोडक्टिव एज में है 15 टू 49 की एज में जो पर थाउजेंड फीमेल्स है, पर थाउजेंड वुमेन है, उसमें से कितने फीमेल बर्थ्स होते हैं, अगर आपके पास ये दिया गया है तो आप Gross Reproductive Rate को निकाल सकते हैं इस फॉर्मूला से, यानी कि सम करना है इन फीमेल बर्थ्स का डिवाइडेड बाय थाउजेंड, ठीक है, पर थाउजेंड वुमेन के हिसाब से, तो ये आपको मिलता है Gross Reproductive Rate। Exact view आपको एग्जांपल से ही समझ आ जाएगा। देख लीजिए, calculate the Gross Reproductive Rate for the given data. आपके पास डेटा दिया गया है, आपको इसमें से Gross Reproductive Rate जो है कैलकुलेट करना है। एज ग्रुप्स आपके पास दिए गए हैं, ये आपके पास एज ग्रुप्स हैं। Number of female children born to thousand women, thousand womens में से कितने फीमेल चिल्ड्रन को, सॉरी थाउजेंड वुमेन्स कितने फीमेल चिल्ड्रन को जो है जन्म देती है वो आपके पास दिए गए हैं। 15 टू 21 में 200, 22 टू 28 में 300, 29 टू 35 में 400, 36 टू 49, 42 में 200 और इसी तरह 43 टू 49 में 100। क्लियर, ये आपके पास दिए गए हैं ये नंबर ऑफ फीमेल चिल्ड्रंस कितने जो है, कितने, कितने फीमेल चिल्ड्रंस की बर्थ होती है पर थाउजेंड वुमेन के हिसाब से। अब आपने क्या करना है, मैंने आपको बताया सिंपल सा फॉर्मूला, फीमेल बर्थ्स का सम करना है, इनका सम करना है, डिवाइड करना है अपने थाउजेंड से, तो ये आपको देगा Gross Reproductive Rate। देख लीजिए यहाँ पे अगर आप इनका सम करेंगे तो ये आपके पास 1200 आ जाएगा, ठीक है, डिवाइड बाय थाउजेंड करना है, ये दो ज़ीरो ये दो ज़ीरो गए, तो अगर आप इसको वन ट्वेल्व को टेन से डिवाइड करेंगे तो एक के बाद पॉइंट आ जाएगा, ठीक है, एक के बाद डेसिमल आ जाएगा, तो ये आपके पास बनता है 1.2 पर वुमेन। Gross Reproductive Rate जो है वो पर वुमेन के हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है, तो ये आपके पास आता है Gross Reproductive Rate 1.2 पर वुमेन। क्लियर। इसी तरह से अगर आपके पास फीमेल पॉपुलेशन दिया गया है और फीमेल बर्थ्स भी दी गई है, फीमेल पॉपुलेशन दी गई है और फीमेल बर्थ्स दिए गए हैं, उस केस में आप कैसे कैलकुलेट करेंगे Gross Reproductive Rate। तो Gross Reproductive Rate तब कैलकुलेट करने का ये तरीका है, ठीक है। आपने क्या करना है, summation of females from 15 to 49 reproductive age, number of female births कितनी होती है और पी एफ एक्स ये अब हमारे पास है फीमेल पॉपुलेशन जो आपके पास गिवन होगी मल्टीप्लाइड बाय इंटरवल, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय इंटरवल। इसी तरह जिस तरह मैंने आपको बताया अगर अनइक्वल इंटरवल्स है तो हर एक ग्रुप में उसी के इंटरवल के हिसाब से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर इक्वल इंटरवल्स है तो इसको स-, इसको कैलकुलेट करके फाइनली एक ही बार इंटरवल से मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे मैंने आपको पहले दो केसेस में बताया, चाहे वो फर्टिलिटी रेट हो चाहे वो डेथ रेट हो। क्लियर।
तो इस तरह से आप अगर अनइक्वल इंटरवल्स है तो हर एक इंटरवल में, यानी कि हर हर एक ग्रुप में आपने उसके इंटरवल से, उसके कॉरस्पॉन्डिंग इंटरवल से मल्टीप्लाई करना है। अगर इंटरवल सेम है तो फिर आपने क्या करना है, सिंपली इसका सम करना है, ये समेशन निकालना है और फाइनली एक ही बार इंटरवल से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि इंटरवल हमारे पास यहाँ इक्वल होता है। चलिए, ये आपके पास फॉर्मूला है फॉर इक्वल इंटरवल्स और for for unequal intervals. For equal intervals आपको पता ही है, मैंने आपको क्या कहा था कि उसमें आपने ये समेशन कैलकुलेट करना है और फाइनल में उसको मल्टीप्लाई करना है आई से। चलिए एग्जाम्पल से आपको और क्लियर हो जाएगा। अगर आपके पास फीमेल पॉपुलेशन दी गई है और नंबर ऑफ फीमेल बर्थ्स दिए गए हैं तो आप कैसे Gross रिप्रोडक्टिव रेट कैलकुलेट करेंगे। ये आपके पास एक एग्जाम्पल है, इसको हम देखेंगे। यहाँ पे हमारे पास एज ग्रुप्स दिए गए हैं और यहाँ पे हमारे पास फीमेल पॉपुलेशन दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास फीमेल पॉपुलेशन दिया गया है, ये हमारे पास फीमेल पॉपुलेशन है और ये हमारे पास नंबर ऑफ फीमेल चिल्ड्रंस, ठीक है, दिए गए हैं। नंबर ऑफ फीमेल बर्थ्स कितने होते हैं ये हमारे पास दिए गए हैं। अब आपने क्या कैलकुलेट करना है, आपने कैलकुलेट करना है simply female births divide by population in that age group multiplied by interval, ठीक है। इसमें से कितना इंटरवल आता है, अगर आप 15 से 20 देखेंगे तो गिन लीजिए आपके पास ये 6 आ जाएगा। क्लियर, इसको आप कैलकुलेट करेंगे, ये दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो गए, सिक्स वन हज़ार, सिक्स टू हज़ार ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आपके पास टू वन हज़ार, टू वन हज़ार, ये आपके पास वन आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह आप यहाँ पे भी कैलकुलेट करेंगे number of female births divide by population, female population multiplied by करेंगे आप इंटरवल से, तो इंटरवल आपके पास यहाँ सेवन है, ये आपके पास आता है वन पॉइंट ज़ीरो फाइव। इसी तरह आप यहाँ पे करेंगे five hundred divide by twenty five hundred multiplied by interval, interval यहाँ पे एट है तो ये आपके पास आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स। यहाँ पे करेंगे आप four hundred divide by three thousand multiply करेंगे इंटरवल से, तो ये आपके पास है यहाँ पे सिक्स, ठीक है। इसी तरह लास्ट में आप करेंगे six hundred divided by one thousand, ठीक है, और मल्टीप्लाई करेंगे इंटरवल से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इंटरवल्स जो है वो अनइक्वल है, इसलिए हम हर एक इंटरवल को मल्टीप्लाई करते हैं उसके corresponding female to female female birth to female population ratio के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। जब आपने ये कैलकुलेट किया तो आपने इसके बाद क्या करना है, इसका समेशन निकालना है। ये समेशन आपने निकाला तो ये आपके पास आता है नाइन पॉइंट टू फाइव, क्लियर, ये आपके पास आता है नाइन पॉइंट टू फाइव। तो इस तरह से आप यहाँ पे निकालेंगे Gross रिप्रोडक्टिव रेट। जब आपके पास फीमेल बर्थ्स दिए गए हैं, फीमेल पॉपुलेशन दी गई है, तो उसमें आपने क्या करना है, आपने female birth to female population का रेशो निकालना है, मल्टीप्लाई करना है इंटरवल से, और आपको मिल जाएगा यहाँ पे Gross रिप्रोडक्टिव रेट। क्लियर। तीसरा केस है हमारे पास, अगर आपको दिया गया होगा टोटल फर्टिलिटी रेट और आपको male is to female population, जो female is to female births होते हैं उनका रेशो दिया गया है, तो आप किस तरह से Gross रिप्रोडक्टिव रेट निकालेंगे, ठीक है। उसके लिए आपके पास ये फॉर्मूला है, टोटल फर्टिलिटी रेट को मल्टीप्लाई करना है जो आपका फीमेल प्रोपोर्शन है डिवाइडेड बाई क्या रेशो है मेल इज टू फीमेल का, उसका सम निकालना है, डिवाइडेड बाई थाउजेंड करना है। आपके पास एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
If total fertility rate is 15 per thousand, male is to female ratio is 65 is to 35 for the new babies, newborn babies, calculate GRR. यहाँ पे आपने GRR कैलकुलेट करना है। देख लीजिए टोटल फर्टिलिटी रेट आपके पास दिया गया है, फीमेल बर्थ्स यानी कि हमारे पास 35 है इसका ratio, divide by sum of total births, ये हमारे पास है 65 और 35, ये हमारे पास 100 आ जाएगा। तो 15 इंटू 35, 35 हमारे पास फीमेल बर्थ्स दिए गए हैं, डिवाइडेड बाय 100, 65 प्लस 35, ठीक है, और होल डिवाइड करना है इसको 1000 से। ये हमारे पास 15 इंटू थर्टी फाइव करेंगे मल्टीप्लाई, डिवाइड बाई ये 100 इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपके पास 1 लाख बन जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे हमारे पास ये बन जाएगा 525 डिवाइडेड बाई 1 लाख, ठीक है। अब आप देख लेंगे इसमें 5 जीरो है तो 5 डिजिट्स के बाद पॉइंट आ जाएगा। ये 3 तो गए पॉइंट के इस साइड और 2 जीरो हमने जोड़ने हैं 5 बराबर करने के लिए, तो ये आपके पास बच जाएगा 0.00525 पर वुमन। ये है Gross रिप्रोडक्टिव रेट निकालने का तरीका अगर आपके पास ये वैल्यूज दिए गए हैं। अब जो मैं आपको पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ ये आप बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको अपने जहन में रखना होगा, इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर आपके पास Gross रिप्रोडक्टिव रेट जो है इसका वैल्यू अगर मोर देन 1 आता है तो इसका मतलब है population will increase in spite of low birth rate. अगर बर्थ रेट कम भी हो तब भी जो पॉपुलेशन है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि gross reproductive rate is greater than 1, यानी कि इसमें फीमेल बर्थ जो है वो ज़्यादा हो रही है। जितने भी बर्थ्स अगर कम ही हो रहे हैं लेकिन उसमें फीमेल बर्थ ज़्यादा है, उस केस में क्या होता है पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, चाहे बर्थ रेट जो है अगर कम भी होगा तब भी जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज हो जाएगी। दूसरा, अगर Gross रिप्रोडक्टिव रेट जो है वो लेस देन 1 है, यानी कि फीमेल बर्थ्स कम होती है, इसका मतलब है पॉपुलेशन विल डिक्रीज, पॉपुलेशन कम होगी in spite of low mortality rate. अगर लोग कम भी मर रहे हैं उसके बावजूद भी पॉपुलेशन कम हो जाएगी क्योंकि फीमेल बर्थ्स कम हो रहे हैं। इसी तरह तीसरा केस ये है कि अगर Gross रिप्रोडक्टिव रेट जो है वो 1 के बराबर है, ठीक है, इस केस में क्या है कि फीमेल पॉपुलेशन ना ज़्यादा बढ़ रही है ना घट रही है, इसका मतलब है पॉपुलेशन स्टैग्नेंट रहेगी, एक यूनिफॉर्म जो है फॉर्म में जाएगी पॉपुलेशन, ना ज़्यादा बढ़ेगी ना ज़्यादा कम होगी, उसको हम स्टैग्नेंट कहते हैं। पॉपुलेशन ऑफ फीमेल्स क्या होगा, वो रिप्लेस करेंगे थेमसेल्व्स, यानी कि मदर्स जो है वो अपने आप को रिप्लेस करेंगे पोटेंशियल फ्यूचर मदर्स से, ठीक है, उसको हम कहते हैं gross reproductive rate equal to 1, ठीक है। तो ये तीनों केसेस आपने याद रखने हैं, इसमें से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद आता है हमारे पास नेट रिप्रोडक्टिव रेट। देख लीजिए हमने Gross रिप्रोडक्टिव रेट में इस चीज़ को कंसिडरेशन में तो लिया कि फीमेल जेंडर को कंसिडरेशन में लिया क्योंकि वही होती हैं पोटेंशियल फ्यूचर मदर्स, लेकिन इस चीज़ को हमने कंसिडरेशन में नहीं लिया कि उस उन फीमेल पोटेंशियल मदर्स में से शादी कितनी करती हैं, उसमें से ज़िंदा कितनी बचती हैं रिप्रोडक्टिव एज तक, इस चीज़ को हमने कंसिडरेशन में नहीं लिया। लेकिन नेट रिप्रोडक्टिव रेट में हम उस चीज़ को भी कंसिडरेशन में लेते हैं। देख लीजिए नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो हमारे पास है, it, it is an extension और the modified form of G R R. जो हमने Gross रिप्रोडक्टिव रेट कैलकुलेट किया उसका एक्सटेंशन या आप मॉडिफाइड फॉर्म कह सकते हैं आप नेट रिप्रोडक्टिव रेट को, वर मोर्टेलिटी रेट या survival rate is also taken in account, जहां पे हम मोर्टेलिटी रेट या सर्वाइवल रेट को भी कंसिडरेशन में लेते हैं, यानी कि जो फ्यूचर पोटेंशियल मदर्स जिनकी जो फीमेल बेबीज होते हैं उसमें से रिप्रोडक्टिव एज तक कितने पहुंच जाती है उसको भी कंसिडरेशन में लिया जाता है। जब उसको भी कंसिडरेशन में लिया जाता है तो ये उस, उसको हम कहते हैं नेट रिप्रोडक्टिव रेट। तो पॉपुलेशन का जो एग्जैक्ट व्यू हमें देता है पॉपुलेशन रेट बढ़ने का या कम होने का, वो हमें नेट रिप्रोडक्टिव रेट ही देता है। क्लियर? चलिए, तो इसको हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे आपने दो चीज़ें, हमारे पास दो केस हैं, इन, इनको आपने याद रखना है। या तो हम मोर्टेलिटी रेट कंसिडरेशन में ले सकते हैं या हम सर्वाइवल रेट कंसिडरेशन में ले, ले सकते हैं। ये आपको मैं आगे बताऊंगा किस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे। चलिए, हमारे पास यहाँ पे फीमेल बर्थ्स अगर दिए गए हैं, फीमेल पॉपुलेशन दी गई है और सर्वाइवल रेट दिया गया है, तो आप नेट रिप्रोडक्टिव रेट है जो है किस तरह से कैलकुलेट करेंगे। नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो है आपको कैलकुलेट करने का ये तरीका है कि आपने इंटरवल जो दिया गया है, सॉरी ये जो एज ग्रुप्स दिए गए हैं, हर एक एज ग्रुप का इंटरवल लेना है और समेशन निकाल, निकालना है आपने female births divide by female population multiplied by thousand करना है और ओवरऑल इसको मल्टीप्लाई करना है हर एक इंटरवल को उसकी सर्वाइवल रेट से, उसमें से कितने सर्वाइव होते हैं। क्लियर? और होली डिवाइड करना है थाउजेंड से। इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं नेट रिप्रोडक्टिव रेट। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सिर्फ फॉर्मूलाज वगैरह ज़्यादा हैं, हम नहीं याद रख सकते हैं। देखिए बेटा, इसके लिए ऑल्टरनेटिव नहीं है, फॉर्मूला तो याद रखनी होगी, लेकिन मैं आपको एक चीज़ ये सजेस्ट कर सकता हूँ कि जिस रूम में आप पढ़ते हैं उसके दीवार पे अगर ये जो फॉर्मूलाज है जो आपको याद नहीं रहते हैं, वो फॉर्मूलाज का एक लिस्ट बना के उस आप जहाँ पे आप बैठते हैं वहीं पे दीवार पे अगर आप चिपका देंगे तो एग्ज़ाम आते आते ये सभी फॉर्मूलाज आपको अच्छी तरह से रट जाएंगे और इन पे आप साथ साथ न्यूमेरिकल्स करेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे ये फॉर्मूलाज। क्लियर? चलिए, यहाँ पे हमारे पास फार्मूला आई क्या रिप्रेजेंट करता है interval, B F female births और एस क्या रिप्रेजेंट करता है सर्वाइवल रेट, और ये हमारे पास पी एक्स एफ जो है ये फीमेल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है। एग्जैक्टली यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल दी गई है, इस एग्जाम्पल से हमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये हमारे पास फॉर्मूला है, ठीक है। इंटरवल जो हमारे पास यहाँ पे हमारे पास इक्वल इंटरवल्स होंगे, अगर हमारे पास अनइक्वल इंटरवल्स होंगे तो इस क्वेश्चन को करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, तो उसके लिए आपको दस मार्क्स का क्वेश्चन होना चाहिए एटलीस्ट। लेकिन इसके लिए आपको जो इंटरवल मिलेगा वो बिल्कुल इक्वल इंटरवल्स होंगे, इसलिए आपने यही फॉर्मूला याद रखना है, इसमें यही एक केस आने, आने के चांसेस है। क्लियर? और आपने एक चीज़ को याद रखना है, आपने इस फॉर्मूला को जब आप याद रखेंगे तो आपको डायरेक्टली वहाँ से वैल्यूज़ दिए गए हैं, आपको उन, उन्हीं वैल्यूज़ को इसमें सब्स्टिट्यूट करना होगा। ठीक है, आपने वो टेबुलर बेस पे बहुत कम क्वेश्चंस आने के चांसेस है, इस चीज़ को आप याद रखें, इसलिए फॉर्मूला को अच्छी तरह से आपको रट लेना है।
देख लीजिए हमारे पास जो है फॉर्मूला है वो है इंटरवल को मल्टीप्लाई करना है, समेशन ऑफ जो हमारे पास फीमेल बर्थ्स हैं divide by population, female population multiply करना है थाउजेंड से और इसको करना है ओवरऑल मल्टीप्लाई सर्वाइवल रेट से। तो जब हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे फाइनली तो ये आपके पास आ जाएगा नेट रिप्रोडक्टिव रेट। आपके पास एग्जाम्पल आ जाएगी तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे हमारे पास एज ग्रुप्स दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास फीमेल पॉपुलेशन दी गई है हर एक एज ग्रुप की, और हमारे पास कितनी फीमेल बर्थ्स होती हैं ये भी दिया गया है, सर्वाइवल रेट्स दिए गए हैं आपके पास। अब आपने इन वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट करके यहाँ पे बताना है किस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। देख लीजिए हमारे पास जो अब कैलकुलेट करना है फॉर्मूला के हिसाब से वो है female births divide by female population. यहाँ पे हमारे पास female births by female population hundred divide by thousand multiply करना है थाउजेंड से तो ये आपके पास हंड्रेड आ जाएगा। Fifty divide by five hundred multiply करना है थाउजेंड से तो हंड्रेड आ जाएगा। Hundred divide by thousand multiply करेंगे थाउजेंड से आपके पास हंड्रेड आ जाएगा। Fifty divide by seven hundred multiply करेंगे थाउजेंड से तो ये आपके पास सेवेंटी वन पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है। Forty divide by thousand multiplied by thousand ये आपके पास आ जाएगा फोर्टी। इसी तरह one eighty, one sixty six point six ये आपके पास आ गए वैल्यूज़। जब आपके पास ये वैल्यूज़ आ गए, इन्हीं वैल्यूज़ को आपने सर्वाइवल रेट से मल्टीप्लाई करना है, सिंपल। तो हंड्रेड को ज़ीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी बनेगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो सिक्सटी बनेगा, हंड्रेड को मल्टीप्लाई करेंगे एट, ज़ीरो पॉइंट एट से तो ये आपके पास एट्टी बनेगा। इसी तरह sixty four point two six, twenty eight, hundred and eight and eighty three point three. Clear. ये आपके पास जब सभी वैल्यूज़ आ गए, इसके बाद फॉर्मूला के हिसाब से आपने इनका समेशन निकालना है। इन सभी का सम करेंगे, ये आपके पास आता है four seven three point five six. Clear. ये आपके पास वैल्यू आ गया और इसको आपने मल्टीप्लाई करना है इंटरवल से। अगर आप देखेंगे इनमें से आपको इक्वल इंटरवल्स मिलेंगे। फिफ्टीन टू ट्वेंटी अगर आप देखेंगे आपको फाइव का इंटरवल मिलेगा थ्रू आउट। क्लियर। तो फाइव के इंटरवल से मल्टीप्लाई करना है इसको और डिवाइड करना है थाउजेंड से। ये आपके पास कैलकुलेट करके अगर आप देखेंगे ये आपके पास आ जाएगा फाइव मल्टीप्लाइड बाय, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड बाय थाउजेंड है तो ये तीनों जो हमारे पास है ये वाले तीन डिजिट्स ये हमारे पॉइंट के इस तरफ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपके पास बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन थ्री, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन थ्री और मल्टीप्लाई करेंगे इसको फाइव से तो ये आपके पास आ जाएगा two point three six five पर वुमेन। ये आपके पास है नेट रिप्रोडक्टिव रेट कैलकुलेट करने का तरीका। इसके लिए आपने यही एक फॉर्मूला याद रखनी है, क्योंकि अनइक्वल इंटरवल्स के लिए आपको नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत टफ हो जाएगा कैलकुलेट करना। यही एक फॉर्मूला नेट रिप्रोडक्टिव रेट के लिए आपने याद रखनी है और ये भी याद रखना है पर वुमेन के हिसाब से हम ये कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट जो मैंने आपको बताया सर्वाइवल रेट और मॉर्टेलिटी रेट, उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। अगर आपके पास एक चीज़ दी गई है तो दूसरी चीज़ को कैसे कैलकुलेट करेंगे वो आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ। देख लीजिए, अगर आपके पास सर्वाइवल रेट दिया गया है तो मॉर्टेलिटी रेट आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर मॉर्टेलिटी रेट दिया गया है तो सर्वाइवल रेट आप कैलकुलेट कर सकते हैं। देख लीजिए सर्वाइवल रेट का जो आप, आपके पास फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको कहीं पे नहीं मिलेगी, ये मैंने आपके लिए यहाँ पे बनाई है, ठीक है, होममेड फॉर्मूला। सर्वाइवल रेट को इस किस तरह से आप कैलकुलेट करेंगे, ten raise power number of digits in mortality rate, यानी कि आपके पास मॉर्टेलिटी रेट दिया गया है, उसमें आपने गिनने हैं कि कितने उसमें डिजिट्स है, टेन को उसी का पावर करना है, अगर दो डिजिट्स है तो ten raise power two which is equal to hundred, ठीक है, और उसमें से आपने वो मॉर्टेलिटी रेट माइनस करना है, उससे आपको सर्वाइवल रेट निकल सकता है। इसी तरह मॉर्टेलिटी रेट को कैलकुलेट करने का सिमिलर तरीका है, आपने ten raise power number of digits देखने हैं कितने सर्वाइवल रेट में हैं जो आपको गिवन होगी, और माइनस करना है आपको सर्वाइवल रेट उससे, तो यहाँ पे आपको मॉर्टेलिटी रेट मिल सकता है। हो सकता है इस पे कभी-कभी टिपिकल क्वेश्चंस आते हैं। अब आप एग्जाम्पल्स देखेंगे तो बिल्कुल ये क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। If the survival rate is six, mortality rate आपने कैलकुलेट करना है, तो सर्वाइवल रेट में आपके पास एक ही डिजिट है, ठीक है, तो एक डिजिट है, इसका मतलब है ten raise power one which is equal to ten, ठीक है, तो आपके पास टेन आ गया, इससे माइनस करना है यही सिक्स, तो आपको मिल जाएगा ten minus six which equal to four, ये आपके पास बन गया मॉर्टेलिटी रेट। क्लियर, समझ आया आपको ये बात। नेक्स्ट है हमारे पास, अगर आपके पास मॉर्टेलिटी रेट सिक्सटी थ्री दिया गया है, सिमिलर फॉर्मूला, तो आपने क्या करना है सर्वाइवल रेट कैलकुलेट करने के लिए which is equal to ten raise power, इसमें कितने डिजिट्स हैं, दो डिजिट्स हैं, तो ten raise power two minus करना है सिक्सटी थ्री, तो ten raise power two is equal to hundred, hundred minus sixty three which is equal to thirty seven, तो आपके पास सर्वाइवल रेट जो आता है वो है थर्टी सेवन। क्लियर, इस तरह से आप सर्वाइवल रेट कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर आपके पास ज़ीरो पॉइंट सेवन दिया गया होगा फॉर एग्जांपल, तो आपने डायरेक्टली इसको वन में से माइनस करना है, माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन, तो आपके पास सर्वाइवल रेट आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री। क्लियर, तो वन में से डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना है अगर आपके पास वन से कम होगा, ठीक है। ये है आपके पास तरीका मॉर्टेलिटी रेट कैलकुलेट करने का या सर्वाइवल रेट कैलकुलेट करने का, अगर आपके पास दो में से एक चीज़ चीज़ दी गई है। क्लियर, अब आपने नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो भी हमने कैलकुलेट किया है उसमें से आपने ये पॉइंट्स याद रखे हैं। जैसे आपने Gross रिप्रोडक्टिव रेट में वो तीन पॉइंट्स याद रखे थे, इसी तरह यहाँ पे भी आपने ये तीन पॉइंट्स अच्छी तरह से याद रखने होंगे। पहला पॉइंट ये है कि अगर नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो है वो ज़्यादा है, इज़ ग्रेटर देन वन, तो population will increase in spite of death, high death rate.
अगर नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो है, यानी कि फीमेल बर्थ्स जो है वो अगर ज़्यादा होती है और उसमें बच भी ज़्यादा जाती है तो उसके हम कहते हैं net reproductive rate is greater than one. उस केस में जो पॉपुलेशन है वो बढ़ जाएगी, चाहे कितनी भी डेथ रेट क्यों ना हो, क्योंकि फीमेल बर्थ ज़्यादा होती है, यानी कि पोटेंशियल फीमेल मदर ज़्यादा बन रहती है आगे के लिए, तो इसमें पॉपुलेशन बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और अगर आपकी डेथ रेट अगर हाई भी होगी तो कोई मसला नहीं है। दूसरा केस आपने ये याद रखना है कि अगर नेट रिप्रोडक्टिव रेट जो है वो लेस देन वन होगी तो पॉपुलेशन विल डिक्रीज. इस केस में पॉपुलेशन कम होगी, क्योंकि फीमेल जो फीमेल पोटेंशियल मदर्स जो होती है उनकी जो पॉपुलेशन है वो कम होती जा रही है, इसलिए अगर बर्थ रेट कितनी भी हो उसमें फीमेल्स कम है तो बर्थ रेट का कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, तो पॉपुलेशन तब भी आपकी डिक्रीज ही होगी अगर बर्थ रेट हाई भी होगी। क्लियर? या अगर net reproductive rate equal to one होगी तो पॉपुलेशन विल बी स्टैगनेंट, ये कांस्टेंट होगी, तो यहाँ पे मदर्स जो है अपने आप को रिप्लेस करेंगे, जैसे मैंने आपको Gross में कहा, ठीक है, Gross रिप्रोडक्टिव रेट में ये दोनों चीज़ें आपके पास है। अब gross reproductive rate, net reproductive rate, इसमें से क्वेश्चन आ, आ सकते हैं, इसलिए इन फार्मूलाज वगैरह को अच्छी तरह से आपने देखना है। मुझे लगता है अभी इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं रही जो मैंने डिस्कस नहीं की। मैंने अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट कोशिश की है कि आप तक मैं सभी वो चीज़ें पहुंचा दूं, पहुंचा दूं जो मेरे इल्म में है, या जहां पे मुझे मेहनत करने की ज़रूरत पड़ी तो मैंने उसके लिए मेहनत भी की, मैंने अपना हंड्रेड एंड टेन परसेंट दिया, लेकिन अभी इट्स नॉट ओवर येट, ठीक है। अभी हमारे पास और भी अपडेटेड लेक्चर्स आने हैं एग्ज़ाम तक, आप बिल्कुल ना घबराएं, वो इंशाल्लाह आते रहेंगे। अच्छा, और एक चीज़ जो मैंने आपको कल एक ट्रिक बताई थी, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा था सर ये कौन सी ट्रिक है, ये आपने बहुत लेंथी बताई, ये इससे तो बेहतर है हम खुद ही कर सकते हैं। देखिए मैंने कल ही कहा है अगर आपको डिविजन्स आते हैं डायरेक्टली तो आप कर सकते हैं, मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कुछ नॉन मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स है तो उनको दिक्कत होती है ये डिविजन्स वगैरह करने में, तो वो किस तरह से उन डिविजन्स को करेंगे, इसके लिए मैंने वो ट्रिक बताई थी, ठीक है। मैंने आपको पहले दो केसेस बताए थे, लेकिन तीसरा केस मैंने आपको नहीं बताया था। तीसरा केस मैं आज आपके लिए उसी ट्रिक का लेके आया हूँ। अगर आपके पास इस तरह का नंबर होगा तो इस नंबर को आप कैसे डिवाइड करेंगे विदाउट कैलकुलेटर, क्लियर। तो मैंने वही ट्रिक आपने बतानी थी कि कल अगर आपके पास दो सॉरी तीन नंबर सॉरी तीन होंगे, तीन नंबर, तीन डिजिट्स होंगे डिनोमिनेटर में, दो डिजिट्स होंगे डिनोमिनेटर में, तो आप कैसे करेंगे। लेकिन अगर तीन से ज़्यादा डिनोमिनेटर में होंगे तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आज वो ट्रिक आपको मैं यहाँ इस केस थ्री में बता दूंगा, ठीक है। देख लीजिए आपके पास ये नंबर है three two one four six one two three, इसी तरह two zero four three two one two, ये आपके पास नंबर है और ये बहुत बड़ा नंबर है, आपको कैलकुलेटर के बगैर सॉल्व करना है, या तो आपने एक एक करके इसको टू से पहले डिवाइड करना है, फिर थ्री से डिवाइड करना है, तो फिर देखना है किस तरह से कैलकुलेट होगा। अगर आपने ट्रिक से इसको सॉल्व करना है तो देख लीजिए किस तरह से आप सॉल्व करेंगे इसमें।
अगर आपके डिजिट्स तीन से ज़्यादा होंगे, दो केस मैंने आपको बताया, दो डिजिट्स होंगे या तीन डिजिट्स होंगे, लेकिन तीन से ज़्यादा होंगे, इस केस में आपने क्या करना है, तीन के बाद जितने भी डिजिट्स हैं उनको आपने कैंसिल करना है, रिमूव करना है, ठीक है। यहाँ पे आपने कितने कैंसिल किए, चार, उतने ही डिजिट्स आपने ऊपर भी कैंसिल करने हैं, ठीक है। आपका जो कंसर्न है वो यहाँ पे डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर्स में तीन से ज़्यादा जितने भी आपके पास डिजिट्स हैं उनको आपने रिमूव करना है और इसी तरह उतने ही उतने ही डिजिट्स आपने न्यूमरेटर में भी रिमूव करने हैं। तो यहाँ पे आपके पास क्या बचता है, थ्री टू वन फोर, और नीचे आपके पास बचता है टू ज़ीरो फोर। क्लियर। नेक्स्ट मैंने आपको ट्रिक में क्या बताया था, इसमें किसी ने बताया था सर इसमें नौ मिनट तो आपको ही लगते हैं, लेकिन मुझे नौ मिनट आपको समझाने में लगते हैं, लेकिन अगर मैं खुद करूं तो मुझे इसमें सेकंड्स लगेंगे, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। क्लियर। तो समझाने में मुझे टाइम लगता है, लेकिन करने में इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। देख लीजिए three two one four divide by two zero four आता है आपके पास, तो इसको ये आपके नियरेस्ट किसके होगा, तो ये आपके टू हंड्रेड के नियरेस्ट होगा, ठीक है। इसको मैं बत्तीस सौ के बराबर लिख सकता हूँ क्योंकि थ्री टू वन फोर है, तो इसको मैं बत्तीस सौ के बराबर लिख सकता हूँ, इसको दो सौ के बराबर लिख सकता हूँ, ठीक है। इसमें मैंने चार माइनस किए, ये याद रखना यहाँ पे। तो अब नेक्स्ट क्या करना है, इसको आप ये दो जीरो ये दो जीरो गए, टू वन हज़ार टू सिक्सटीन हज़ार थर्टी टू, आपके पास सिक्सटीन आया, तो इसी सिक्सटीन को आपने इसी फोर के साथ मल्टीपल करना है, sixteen into four is sixty four. अब इस फैक्टर को आपने माइनस करना है थ्री टू वन फोर से, थ्री टू वन फोर से ये सिक्सटी फोर आपने माइनस किया तो ये आपके पास थ्री वन फाइव जीरो बना, ठीक है। थ्री वन फाइव जीरो आपके पास बना, इसको इसी को आप थ्री वन फाइव जीरो को ही आपने करना है टू हंड्रेड से डिवाइड, तो ये जीरो ये जीरो गया, ये आपके पास बन गया three one five divide by twenty. तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, three one five divide by two into twenty, two into ten, ठीक है। तो यहाँ पे एक के बाद डेसिमल आ जाएगा, thirty one point five divide by two आ जाएगा आपके पास। इसको आप सिंपल डिवाइड कर सकते हैं, टू वन हज़ार, टू वन हज़ार, ठीक है, टू फाइव हज़ार टेन, ठीक है, टू सेवन हज़ार फोर्टीन। तो ये आपके पास फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव आता है। तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेवन आपके पास मुश्किल से एक मिनट से कम टाइम में आ सकता है, ठीक है, एक मिनट के से कम टाइम में आ सकता है। आपको इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप प्रैक्टिस करें, आप देख लीजिए बड़ा ही आसान तरीका है ये। तो ये आपके पास वैल्यू आया इस तरह से। अगर आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट करेंगे तो कैलकुलेटर से अपना कैलकुलेटर उठा लीजिए और चेक कर लीजिए आप इसी नंबर को जो मैंने ऊपर नंबर बताया था आपको, थ्री क्या था ये number, three two one four six one two three divide by two zero four three two one two, इसको डिवाइड कर लीजिए कैलकुलेटर से, कैलकुलेटर से आपके पास ये वैल्यू आ जाएगा। क्लियर। देख लीजिए बहुत ही क्लोज वैल्यूज आपको मिलते हैं, ठीक है, अप्रॉक्सीमेशन के साथ, थोड़े से अप्रॉक्सीमेशन के साथ। तो इस तरह से आप एग्जाम में क्विकली जो है क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए मैंने आपको बताया था। अच्छा, ये सभी जो धनाश्री मैंने अभी तक उठाई, इसका रीज़न क्या था? मैं जो हर एक चीज़ अब अभी तक आपको सिखाता आया हूँ, आपने देखा मैंने फ्लो कहीं पे नहीं तोड़ा, एक फ्लो बनाता आ रहा हूँ मैं पहले लेक्चर से अभी तक। वो ये मैं अभी तक क्यों सिखा रहा था आपको, इसलिए क्योंकि पीए में इस बेस पे क्वेश्चन आया था। देख लीजिए अगर आप देखेंगे पीए का जो पेपर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये पूछा भी था, ये क्वेश्चन दिखाते क्यों नहीं है आप सर? मैंने बताया था मैं परफेक्ट टाइम पे आपको ये क्वेश्चन बता दूंगा किस तरह से करना है, ठीक है। देख लीजिए आपके पास नंबर ऑफ मेन दिया गया है, नंबर ऑफ वुमेन दिया गया है, आपने यहाँ पे कैलकुलेट करना है सेक्स रेशो। तो सेक्स रेशो कैलकुलेट करने की ये फॉर्मूला है। कुछ बच्चे अक्सर गलती करते हैं number of females per thousand males, तो वो तो हमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसी भी रेशो में, लेकिन कैलकुलेट करने का यही तरीका है आपके पास। स्टैंडर्ड मेथड जो आपका है सेक्स रेशो कैलकुलेट करने का वो यही है, number of males divide by number of females multiplied by hundred. आप उसको बाद में किसी भी तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। देख लीजिए ये हमारे पास फॉर्मूला है, तो ये अब आपने इस फॉर्मूला के हिसाब से ये कैलकुलेट करना है। ज़रा कर दीजिए आप मुझे ये कैलकुलेट। इसमें आपको टू टू से डिवाइड करना होगा, इसमें आपको जो मैं आपको मेथड बता रहा हूँ उससे ज़्यादा टाइम लगेगा। अब जो मेथड आपने ऊपर देखा, मैंने जो आपको एक ट्रिक सिखाई वो ट्रिक इस पर अप्लाई कर लीजिए। तो क्या करना है, तीन से ज़ायद नंबर्स होंगे तो डिनोमिनेटर में उससे भी रिमूव करने हैं, उतने ही नंबर्स आपने ऊपर भी रिमूव करने हैं। यहाँ पे छः रिमूव किए, ऊपर भी छः ही रिमूव करने हैं। अब आपके पास बचता है one five one divide by one five six, clear. अब इसको आपने करीबी नंबर के साथ, आप इसको टू हंड्रेड के साथ भी ले सकते हैं, हंड्रेड के साथ भी ले सकते थे, ठीक है, तीन डिजिट्स के केस में। लेकिन हम उतना नहीं लेंगे, उतना गैप, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो आंसर्स दिए गए हैं वो बहुत ही क्लोज है, 97.6, 96.7, 98.2, 95.3, इसलिए हम इतना जो है यहाँ पे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हम इसको नेक्स्ट मल्टीपल ऑफ 10 के साथ लेंगे। ये हमारे पास 156 है, इसको मैं 160 करता हूँ, इसको मैं ऊपर 150 में भी लिख सकता हूँ, क्लियर। देख लीजिए ये जीरो ये जीरो गया, अब आपके पास क्या बचा 15 डिवाइड बाई 16, 15 डिवाइड बाई 16 जो है, अब ये जो आपका आपके पास वैल्यू आ जाएगा, इसको आपने मल्टीप्लाई करना है इस नंबर से, ये जो आपके पास नंबर आया है, ठीक है। ये जो, ये जो आपने नंबर इसमें प्लस किया 160 तक पहुंचने के लिए, जिस तरह हम करते आ रहे हैं ट्रिक में, आप ट्रिक को रिमाइंड एक, एक बार आप अपने जहन में फिर चलाइएगा। तो 15 डिवाइड बाई 16 को मैं सॉल्व नहीं करूंगा यहाँ पे, बल्कि इसको डायरेक्टली 14 के 4 के साथ मल्टीप्लाई करूंगा। इस 4 के साथ ये आपके पास बच जाएगा 15 डिवाइड बाई 4, 4 वन हज़ार फोर, फोर हज़ार सिक्सटीन। तो जब आप 15 डिवाइड बाई 4 को कैलकुलेट करेंगे, ये आपके पास फोर वन हज़ार फोर, फोर थ्री हज़ार फिफ्टीन, ठीक है, फोर सेवन हज़ार ट्वेंटी एट, फोर सेवन हज़ार ट्वेंटी एट एंड फोर फाइव हज़ार ट्वेंटी, ये आपके पास 3.75 बनता है। 3.75 बना आपके पास। अब यही 151 को ये 3.75 प्लस करना है, डिवाइड बाई करना है वही 160 के साथ, क्लियर। तो ये देख लीजिए आपके पास ये बनता है 154.75 डिवाइड बाई 160, मल्टीप्लाई करना है ये 100 से भी। अब हम इस 100 को लाएंगे, अभी तक इस 100 से 100 को हमने यहाँ पे कंसिडरेशन में नहीं लाया, तो ये जीरो ये जीरो गया, ठीक है। अब देख लीजिए इसको आप लिख सकते हैं, यहाँ पे आया आपके पास 10, यहाँ पे आपके पास 16 आया, तो इसको आप लिख सकते हैं टू एट ज़ार सिक्सटीन, टू फाइव ज़ार फिफ्टीन, क्लियर। तो एट वन ज़ार ये आपके पास बन जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए आपको और क्लियर हो जाएगा। One five four point seven five multiplied by five divide by eight, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आप इसको एक बार मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। पहले इसको डिवाइड करेंगे एट से, एट वन हज़ार एट, ठीक है, एट वन हज़ार एट, एट सेवन हज़ार, सॉरी एट नाइन हज़ार सेवेंटी टू, सात आ जाएंगे ना यहाँ पे। तो यहाँ पे और आ, यहाँ पे कितने बचेंगे, दो सत्ताईस बन जाएंगे, या आपके पास बन जाएगा एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ठीक है, और आपके पास एट फोर ज़ार थर्टी टू बन जाएगा, ठीक है। ये आपके पास बनता है 19.34। 19.34 को आप इसी 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपके पास बन जाएगा 96.70। अगर आप कैलकुलेटर उठाएंगे और कैलकुलेट करेंगे ये आपके पास बनता है 96.69, ठीक है। यहाँ पे ये पॉइंट्स आता है, पॉइंट्स में आता है, किसी किसी केस में आपको ये डायरेक्टली नंबर्स होल नंबर्स में आता है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, लेकिन इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं इसके, इस क्वेश्चन को। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है 96.7, ऑप्शन बी। तो यहाँ आपको मैंने इसलिए ये ट्रिक बताई कि, कि इस तरह से आपको इजी हो सकता है ये सॉल्व करना, ठीक है। अगर आपको मुश्किल लगता है, आपको डायरेक्ट डिवीजन आता है तो कोई मसला नहीं है, आपको ट्रिक फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। मैं पहले से कहता आ रहा हूँ कि अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ आप अपने तरीके से कर सकते हो, that is more than good, क्योंकि आप अपनी तरह से करेंगे चीज़ों को तो ज़्यादा ईजी हो जाएंगे आप, आपके लिए। लेकिन जो मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, मुझे हर एक बच्चे का ख्याल रखना पड़ता है ताकि उनके लिए भी आसाइश हो जाए, ठीक है। इस तरह से हमने Statistics का जो ये है सिलेबस आज कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। बाकी जो अपडेटेड लेक्चर्स आपको मिलते रहेंगे, मैंने आपको पहले भी कहा है, आप हमारे साथ बने रहेंगे तो एग्ज़ाम तक आपके पास जो भी हमारे पास जो लगता है कुछ और इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत है वो हम आपके पास लेके आ जाएंगे। और जेएसए का जो, जो सिलेबस का ताल्लुक है उसके लिए हम रिसेंट लेक्चर जो आ जाएगा आपका वो कोरिलेशन का लेक्चर है, ठीक है। और उसमें भी अगर कुछ एफए के स्टूडेंट्स देखना चाहते हैं उन पर कोई पाबंदी नहीं है, वो देख सकते हैं, ठीक है। चलिए इजाज़त दे लेते हैं आपसे यहीं पे और मिलेंगे हम, ठीक है, दूसरी सब्जेक्ट के साथ या दूसरी कड़ी के साथ आपको उसके बारे में इंटीमेट किया जाएगा। और हमने बहुत कोशिश की आप तक वो पहुंचाने के लिए जो हम जानते हैं और बहुत मेहनत की है इसके लिए। अगर फिर भी अगर हमारे से कुछ ताहोबला हुआ हो, ऊपर नीचे हुआ होगा तो उसके लिए हम माजरत ख्वाह है। इजाज़त दीजिएगा, अपना ख्याल रख लीजिएगा, अपने पेरेंट्स का ख्याल।